रूस, यूक्रेश युद० का दस्वा दिन और ये बड़ी कबरेज आप लगातार देख रहे हैं और दस्वा दिन अगर हम बात करें रूस, यूक्रेश बॉर की तो हमले रूस ने और दीस कर दिया है कि रूस के ताबर दो रट हमले जारी है या हमने हो रहा है खारकिप से तबाही की तस्मीरी आई थी ऐसा मंज़र सामनी आया कि रूह काम जाए एक हपते में रूस ने अब तक 500 से ज़ादा मिसाइले दाग दी है और इस सिलसला थमा नहीं है, सिलसला जा रही है दसमा दिन है और दसमे दिन हालात ये हैं कि पुश्किल बरे हालात ये तसमीरे हैं इन तसमीरों को आप देखिया और उसके बाद हम इस पर भी चर्चा करेंगे कि यूकरेन अब क्यों खरी खोटी सुनाने लगा है नाटो को ये तसमीरे इन ही तसमीरों के बाद से क्योंकि जिससे आप एकशाये थी वो आया नहीं आज हालात ये हैं कि शहर शहर गली गली जो वहां के स्ट्रीट्स हैं वहां पर सिर्फ धुआ उटतवा दिखाए दे रहा है जो लोग वहां पर घरों में अभी भी डटे हुए हैं वो आप डरने लगे हैं कि क्या गलती तो नहीं कर रहे हैं हम घरों में रुकर क्या गलती तो नहीं कर रहे हैं यहां से ना निकल कर बंकर में तो नहीं चला जाना चाहिए हमको हालात कुछ यह हैं क्योंकि मिसाइल आप देखे 500 मिसाइले एक हपते में यह संख्या छोटी नहीं है और यह कहा जा रहा है तब जब रूस अभी 100% अपने पूरी स्टेंथ के साथ नहीं लड़ रहा है वो तो कुछ परसंट ही अभी वो लड़ रहा है और उसके बाद का मनजर यह हैं कि सड़कों पर जो बाहने चाहिए वो सैनिक बाहन है जब आम गाड़ियां हैं सब तबा सब निस्त नाबुत और जो रूसी टैंक्स हैं जो रूसी काफिला है जो कॉनवॉय है गाड़ियों का वो लगातार आगे बढ़ता चला जा रहा है लेकिन अपने पीछे जंग के निशान चोड़ता चला जहां जहां से एक उनवॉय आगे बढ़ रहा है वो शहर शहर तबाही मचाते हुए आया है और अब निशाने पर बस वो जगा जहां तक पहुचना लक्षय था यानि कि राजधानी कीव राजधानी कीव की कुछ सस्विर हम आपको दिखा रहे हैं क्योंकि हालात यहां पर लगातार बिगट रहे हैं रूस और यूकरेन के बीच में महायुध जारी है दसमा दिन है और इस यूकरेन के इस यूध में कई शहरों में तावर तोड़ हमले हुए है कीव में जोरदार हमले जारी है खार कीव में भी रूस ने बड़ी तबाही मचाई है और इस बीच में नैटो ने यूकरेन से अपील की थी जिसे माना नहीं गया ऐसे में यूकरेन में नो फ्लाई जोन लागुन नहीं हुआ है जिसके चलते है राष्टपति जैलेंसकी ने नेटो से नाराज की चटाई है और नेटो को कमजोर बताए है नेटो सम मिलन को कमजोर शिकर सम मिलन बताया रूस के अब तक कि अगर हम लोग की बात करें तो वो ताबर तोड़ जानी इस बीच में रूस में अब रूसी सेना को लेकर अगर फरसी खबर दिखाई तो जाना होगा जील रास्टर पती व्लादमेर पोतिन ने खानूर पर बहुत लगा दी है साथी साथ पोतिन ने सूशल मीडिया कंपनियों पर भी बड़ी कारवाई किये जसमें फेस्बुक मेटा है ट्विटर के साथ साथ यूट्यूब पर भी बैन लगा दिया है पहले इस तरह के बैन की कारवाई इन्हीं कंपनियों ने के थी बाद में अब रश्याने भी कारवाई कर दी है अब आप उन जगहों को देखिए उन देशों को देखिए जिन्होंने आप तक कारवाई किये है रश्या पर पतिमंद लगा है airspace ban किया है तो इसमें European इन की जो country's आपको दिखाए देंगे Germany, Austria, Slovenia, Italy, Greece, Bulgaria, Romania, Ireland, Britain, France, Norway, Sweden, Finland, Poland, Croatia तो ये वो country's ने इसके साथ साथ इसमें Canada भी है, America भी है जिन्नोंने airspace पर ban लगा दिया है यहां से किसी तरह की कोई गतिविदी, हवाई गतिविदी तो कम से कम रशिया नहीं खिरबाएगा इन country's ने ban लगा दिया है, तो जवाबी कारवाई रशिया की तरब से भी की गई है रशिया ने भी अपने airspace के लिए, इन country's के लिए ban किया है लेकिन अभी जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, इन तस्वीरों के बाद जो यूकरीन में नहीं भी है वो यह समझ पा रहा है कि वहाँ के लोगों की चिंताएं कैसी, वहाँ के लोग किस दर्ज से इस वक्त गुजर रहे हैं और अब वक्त है आपको अब तक का वार अपडेट देने का सुभा दस बच कर चार मिनट के बाद अब तक हैने की सारा का सारा अपडेट हम आपको दे रहे हैं नोफलाई जोन के फैसले पर US नेटो एक साथ, यानि की जैसे नेटो इनकार किया US की प्रणिक्रिया क्या हम साथ हैं नेटो कमजोर है, कुछ नहीं कर सके, यूकरियन के उसकी बाद प्रतिक्रिया भी आ गये है कि नेटो एक कमजूर है, जैसा सोचा था नेटो के बारे में वो वैसा नहीं है, इस बीच में UNHRC ने वहाँ पर चर्चा हुई, रूस युक्रियन युदू पर वहाँ वोटिंग हुई, उस वोटिंग में हाला कि भारत में हिस्सा नहीं लिया, भारत ने UNHRC वोटिंग में प परमाड़ युदू की तरफ बढ़ रहा है, जैसे में निर्णाय कारवाई की जुरत है, रूस ने कुछ एक्शन लिये हैं, कुछ कारवाईयां की हैं, वो ये हैं, फेस्बूक, ट्वीटर, यूटूब, उस पर बैन लगा दिया है, साथी साथ एक ऐसे कानून पर हस्ताक् तो 15 साल तक ही जील हो सकती है, यूकरीन से भारतियों की बापसी लगातार जा रही है, ऑपरेशन गंगा लगातार जा रही है, इस बीच में कुछ प्रदर्शन हो रहे हैं, अलग अलग हिस्सों में, वो भी हम आपको बता रहे हैं, प्रदर्शन यूरोपिये संसर्द में मेक्सिको में देखने को मिला, ग्रीस में देखने को मिला, जब प्रोटेस्ट लगातर हो रहा है, कहा जा रहा है कि रूस जो कुछ कर रहा है, उसके बाद आप इन धमाकों की पुस्किल देखें, हमने आपको वो संख्या बताई कि मिसाल अटाए किस तरह से हो रहा है, अब आ यहां देखिए कि गाडियां है कुछ लोगों की वहाँ पर आवा चाहिए भी है रात का वक्त यह तस्वीर आप देखिए तो तस्वीरों से अब अंदासा लगाना मुश्किल ने के वहाँ पर आहलात के हैं लेकिन आप यहां पर बहुत इंपोर्टेंट हो चला है कि नेटो से अपेक्षाएं थी लेकिन नेटो ने हाथ पीछे कीछ लिए और इसे पर चर्चा के लिए खास मेंमान हमारे साथ जुड़ गया है हमारे साथ सुरेश गोहल जी हैं पूर्व राजनेक हैं से बहुत स्वागत था आपके और अमारे साथ रिटार्ट, लेपनेर जनरल, आरुन साहनी जी भी है आपके बहुत स्वागत है, सुरेश जी सबसे पहले आपी से कि यूकरीन ने गुजारिश की नेटो से कि नो फ्लाइज जोन घोशित कर दीजिए लेकिन नेटो ने इनकार कर दिया आपके इसाब से किन परिस्तितियों में और क्यों नेटो ने इनकार किया हो गए देखें ये पहले से साफ था कि नेटो इस वर में हिस्सा नहीं ले रहा है क्योंकि नेटो की डिसीशन ये है और ये सही बाग भी है कि पहले तो उनने वर के शुरू में बलकि पहले ही कहा था कि नेटो खाली अगर किसी नेटो मेंबर पर अटेक होता है उसी हालात में वो शामिल हो चकता है वरना शामिल नहीं होगा और दूसरी चीज यह है कि जो बड़ी एक वाजिप सा एक अंडरस्टैंडिंग है कि अगर नेटो इस युद्ध में सम्मिलित हुआ तो इसके तीसरे विश्व युद्ध में बदलने के पूरे पूरे चांसिस हैंगे और नेटो नहीं चाहता है कि यह जो युक्रेण की लड़ाई है तीसरे विश्व युद्ध में बदलेगी तो इसकी पूरी उम्मीद थी कि वहाँ पर नेटो यह नहीं कर रहा है साफ साफ बात है कि नेटो इंगीज हो जाएगा वार में तो वो नीचाहेंगे और मेरे ख्याले सही एक ये डिसीजिन है होगा आप कहरें कि सेनिड है अरुन सर आप खरी खोटी सुनने को मिल रहें खरी खोटी सुनाने लग गया है उक्रेन नैटो को कि आप तो कमजोर हैं हमें लगा था कि आप मजबूत हैं, पावरफुल हैं, नेने लेने वाले हैं, लेकिन आप तो नेने लेने की क्षमता तक नहीं रखते हैं। कि अधर में आएंगे वो नहीं हुआ। जिस परकार अमबैस्टर साब ने काई, जो वारे साथ दूसरे शुता हैं जिन्होंने आज नेट पे जुड़े हुए हैं, उन्होंने आप करेक्टली बताया है कि नेटो ने किसी भी तरह से लडाई में लेने ये हिस्सा लेने के और इस परकार से कल से काफी न्यूस चैनल बोल रही हैं कि यहां पर तीसरे महायूद की संकेतना है, तो अगर अडिशनल रिलेशन जॉइन करेंगे, तो तब ही ये थर्ड वर्ल्ड वार की स्थिती के ऊपर बढ़ सकता है, तो आई धिंक डिसिजन उनका खरेक्ट था, तियार देने से तो फरक नी पड़ता है, तो आप जैसे जानते हैं कि पूतिन की रन नेती यही है, कि सी ओफ आजोग, ब्लैक सी, दोनों से इनको सेग्रेगेट किया जाए या काट दिया जाए उक्रेइन में लाइन को, ताके उदर उनकी कोई भी सपोर्ट की कोई शमता न जो सिटी है, वो उनके कबजे में आए, और यही उसकी जो रन नीती है, आज मेरे काल दस्वा देना है, वो उसी रन नीती के उपर कारवाई कर रहे हैं। अगर युक्रेइन के लोग हैं, उनको बात पसंद नहीं आए, लेकिन नेटो शुरू से बोल रहा है कि हम आपके लडाई में हिस्सा नहीं बनेगी, हमारे जो है सेनी पहां पर नहीं आएंगे, और नेटो आपके लडाई का हिस्सा नहीं बनना चाहते, बनेगा, यह पहले मैं कहूं चलिए, बेरकुफी नहीं गलती है यह, कि उनको पहले पूरी एक सांबरीक स्थिती समझने के बाद में यह निर्णा लेना चाहिए था कि बोट रेश्या से युद ले या नी ले, और भी तरीके थे, युक्रेइन को पहले कहा गया था कि आपको नेटो का हिस्सा कोई फैदा नहीं हुआ. इस बीच में एक बड़ी खबर, बड़ी खबर यह, कि यूक्रेइन की रास्ट्रपती का बड़ा बयान, यूक्रेइन की रास्ट्रपती, जेलिंसकी का बड़ा बयान, मैं यूक्रेइन में ही हूँ, क्योंकि रशियन मीडिया के तरफ से दावा किया गया कि वो नहीं है, ल और उन्होंने उन तमाम जो खबने आ जा रही थी लगा था जो दावuting की अजा जा रही थी ता जा रह एट हो ऒडा अव को सद्वह में आ करते हो ही उनको कारीश कर्ते हो एंक तर विडियोजारिश करते होए की मैं अपने देश में हो मैं अपने मुल्क में, अपने यॉक्रेइन में हूँ, कीव में हूँ, और ये एक्सकोजी वीडियो भी हमारे पास है, राश्वादी जैलेंज की, यॉक्रेइन में. स्थापित हो सके कि वो अपने घर में ही है सर सुरिश सर आप कंटेन्यू कर सकते हैं साथ साथ मैं इस वीडियो पर भी आपसे रेक्शन चाहूँगा तो मैं यह कह रहा था कि अल्टिमेट्री जेलिंस की तयारतों हो गए बातचीत करने के लिए लेकिन उसके बाद भी शर्तों को शर्ते लगाते जा रहे हैं कि पहले यह द्रोके पहले यह करें उसके बाद बातचीत होगी जबकि इन बातचीत में अभी शर्त कम से कम यूकरेन के पास शर्ते रखने का कोई रास्ता नहीं है कोई ख्यमता नहीं होंकी तो बातचीतों करेंगे लेकिन थोड़े सा उनको अभी समझना पड़ेगा कि जो वो सोच रहे थे कि नेटो साथ देगा या और को साथ देगा वैसा नहीं है और मेरे को लगता यहीं है कि अभी दो-तीन दिन या जब चल रही है चलेगे अल्टिमेटली बातचीत करेंगे और समझोता हो नहीं करना ही पड़ेगा जो यह दिखा रहे हैं पिक्चर यह कि अपने घर में है यह देखिए तस्वीरे दिखाते रहे हैं कब की तस्वीरे हैं क्या कह रहे हैं आजकल बहुत सारी चीजे होती है कि बैक्ग्राउंड में चल रहा है आपकी ये स्पेशल इफेक्ट चल रहे हैं ग्राफिक चल रहे हैं आप ग्राफिक को बना लीजिए बाद में कहीं से कर लीजिए इन चीजों का मैं अब भरोसा नहीं करता हूँ, हो सकता है हूँ, हो सकता है नहीं हूँ अगर थोड़े समझदार होंगे, तो मेरे ख्याल अगर वोड को कंड़क्ट करना भी है वो बजाए हाँ पर कीमे रहे करके कहीं और बहार से करेंगे कम से कम सेफ रहें आप एक करने कि समझदार यसी में है कि यहां से वो चले जाएं मैं अरुण सर आपके पास आऊँगा लेकिन उसे पहले एक छोड़े से ब्रेक कर चुंकि वक्त हो चला है ब्रेक के उस पार आपके पास में आऊँगा, कुछ इंपॉर्टन सवाल है उटके जवाब आपसे चाहूँगा और एक एक अप्डेट आपको ब्रेक के उस पार भी लगातर मिलेगा प्रेजेंटिंग वी न्यूज आप अवेलेबल उन गूगल प्ले आप स्टोर डाउनलोड इट नाउ